स्री शुवाई नमस्तवियम दोस्तो हर हरमादेव आज की इस वीडियो में 21 लोंग का एक अच्चुक उपाय बताने जा रहा हूँ उपाय क्या है चानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रही है और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे वीडियो आपको टाइमली मिलती रहा है सबसे पहले आपको नीम के पत्ते की डंटी लेनी है वो भी 21 और फिर लेनी है आपको 21 लोंग और 21 काले मिर्ज उसके बाद आपको एक साफ सुत्रा लाल कपड़ा लेना है और उस लाल कपड़े में आपको 21 लोंग, 21 काले मिर्ज और 21 जो नीम का आपने डंटी तोरी हुई है उसे डाल देना है और अच्छी तरीके से उसे बान लेना है और फिर कोई भी हनुमान मंदर में आपको चले जाना है और उस कपड़े को 21 दिनों के लिए हनुमान जी के मंदर में रख देना है अगर आप हनुमान जी के मंदर में ना रख पाए तो आप अपने घर में ही जो पूजा रूम है उसमें जहां हनुमान जी का इस्तान है, मुर्ती या फोटो जो भी आपने हनुमान जी की रख़वी हो, उस जगह पे आप 21 दिनों के लिए इसे रख दें और 21 दिन हो जाने के बाद उसे उठा लाएं और फिर आदे लिटर पानी में उन सभी सामागरी को निकाल कर पानी में डाल दें और उस पानी को तब तक बॉयल करें जब तक कि वो पानी आधा ना हो जाए पानी आधा हो जाने के बाद गैस बंद करके उस पानी को छान लें और उस पानी को 21 दिनों तक आप अपने घर में जो भी वेक्ती किसी भी प्रकार का नशा, सराब पीना या फिर सिगरेट पीना या कोई भी गंदी नशा हो जो वो करते हैं उन्हें पिलाना चालू कर दिजे आप उन्हें किसी भी लिक्विड चीज में डाल कर उसे पिला सकते हैं लेकिन ये आपको लगतार 21 दिनों तक पिलाते रहना है ये उपाई करने से जो भी वेक्ती नसा करता है वो धीरे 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 कम होने लगता है और नसा से मुक्त हो जाता है तो उम्मेदे ये वीडियो आपको अच्छे लेगे होगी वीडियो अच्छे लेगे होते से दूसरे के साथ भी शेयर करें और साथ ये बर चैनल को भी सब्सक्राइब करें धन्यवाद स्रीश्वाय नमस्तव्याम